ग्वालियर, भिंड, मुरैना, श्योपुर की दशकों तक लाइफलाइन अब जल्द ही साइडलाइन होने वाली है, जिसके चलते इस ट्रेन के जरिए अपनी मंजिल तक पहुंचने वाले लोग मायूस हैं। व्यापार भी प्रभावित हो रहा है, क्योंकि जिन क्षेत्रों में ये ट्रेन सवारी लेने गांव-गांव जाती थी, वहां आज भी आवागमन के मुकम्मल इंतजाम नहीं है। लिहाजा narrow gauge ट्रेन के बंद होने से लोग बेहद मायूस हैं।
जो श्योपुर क्षेत्र में कई वर्षों से सिंधिया काल से ही जो प्रशासक रहे, उनके शासन रहा सिंधिया जी का, तब से ये narrow gauge ट्रेन हमारे श्योपुर में चलती आ रही थी और इसके चलने से लाखों लोगों को, हज़ारों लोगों को आवागमन का साधन मिलता था और लोग बाग इससे बैठकर अपने गांव से एक दूसरे गांव में चले जाते थे, कार्य करने के लिए सुबह जाते थे, शाम को वापस आ जाते थे। उनको एकमात्र साधन narrow gauge ट्रेन का था और इसके बंद होने से लाखों लोगों को इस कार्य क्षेत्र में प्रभावित हुए हैं। और सिंधिया जी के काल से जब ये ट्रेन चल रही थी तब से बंद नहीं हुई और अचानक ये कोरोना काल में बंद कर दी गई।
आम लोग ही नहीं, खास लोग भी इस ट्रेन के मुरीद थे, क्योंकि उस ज़माने में आवागमन का कोई और साधन नहीं था। लिहाजा गांव से शहर को जोड़ने वाली ये ट्रेन उस वक्त ब्रिज का काम करती थी, जिस पर सवार होकर लोग दिन भर इस गांव से उस गांव तक और इस शहर से उस शहर तक आते जाते थे, या सुबह जाते, दिन भर काम करते और शाम को घर लौट आते थे। इस ट्रेन के बंद होने से छोटे व्यापारी ज्यादा प्रभावित हैं।
करीब 100 वर्षों से अधिक समय से सिंधिया राज घराने के टाइम से एक narrow gauge ट्रेन चला करती थी। उसमें छोटे छोटे गांवों के कस्बों के अंदर वो रुकती थी, तो उससे काफ़ी क्षेत्र के अंदर आसपास रहने वाले लोग जो है उसके अंदर यात्रा करते हुए श्योपुर आते थे और श्योपुर आते थे तो श्योपुर का व्यापार भी बहुत अच्छा चलता था। जब से ये ट्रेन बंद हुई है तब से श्योपुर का व्यापार लगभग समाप्त सा हो गया है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि छोटे जो व्यापारी हैं वो पूरी तरह से इस ट्रेन के बंद होने से कंगाली के उसमें आ गए हैं। बड़े व्यापारियों को इतना फर्क नहीं पड़ा जितना छोटे व्यापारियों को पड़ा। छोटे छोटे दुकानदार अपना जीवन यापन रोजी रोटी जो चलाते थे वो आज की तारीख में पूरी तरह ठप सा हो गया है।
ग्वालियर के तत्कालीन महाराजा माधोराव सिंधिया ने अपने राज्य को खुशहाल बनाने और व्यापार बढ़ाने के लिए सिंधिया स्टेट रेलवे की शुरुआत की थी। इसके लिए उन्हें अंग्रेजों से भी मदद लेनी पड़ी थी।
ना तो बसें होती थी और ना कुछ होता था। बैलगाड़ियों से लोग जाते आते थे, बैलगाड़ियों से जाने आने में बहुत समय लगता था। तो ये लाइफलाइन मानी जाती थी ग्वालियर चंबल संभाग में। और ये तत्कालीन माधव राव जो सिंधिया थे वो एक बड़े विजनरी थे। उन्होंने अंग्रेज़ों की उस ज़माने में टेक्निकल मदद लेके इस रेलवेज़ को शुरू किया था।
किसी ज़माने की लाइफलाइन रही narrow gauge ट्रेन को भले ही अब साइडलाइन किया जाने लगा है, पर इस ट्रेन की याद उन लोगों के दिलों में तारीख की तरह दर्ज रहेगी जिनके जीवन में इसी ट्रेन के जरिए बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ है। नैरो गेज की जगह ब्रॉड गेज आ भी जाएगा, तब भी वो गांव-गांव सवारी लेने तो जाएगा नहीं। इसलिए इस ट्रेन की कमी हमेशा ही लोगों को खलती रहेगी। ग्वालियर से अनिल गौर, ETV Bharat, Madhya Pradesh.